नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, आज की खबर बहुत ही ज़्यादा अहम है, खासकर कि भारत की स्ट्रेटजी के लिए, जो स्ट्रेटजी भारत ने चीन को काउंटर करने के लिए बनाई है। हम बात करने वाले हैं एक ऐसी मिसाइल की जिसका काम है सिर्फ सर्वनाश। जी हाँ, हम बात करने वाले हैं pranash मिसाइल के बारे में। दरअसल खबर निकलकर सामने ये आई है कि pranash मिसाइल का निर्माण पूरा हो चुका है। जी हाँ, और इतना ही नहीं, अब इसके जो ट्रायल हैं वो स्टार्ट किए जाने हैं और बहुत ही जल्द इसके ट्रायल स्टार्ट कर दिए जाएंगे। और भारत चाहता है कि जल्द से जल्द इसके ट्रायल कंप्लीट करके इसका तुरंत एक्सपोर्ट कर दिया जाए। भारत क्यों चाहता है कि इसका तुरंत एक्सपोर्ट कर दिया जाए? आपके मन में भी ये सवाल आया होगा। तो देखिए, पहले आप इस मिसाइल को ऑब्जेक्टिव समझ लीजिए, तब आपको पता चल जाएगा कि भारत क्यों इसका तुरंत एक्सपोर्ट चाहता है। दरअसल pranash मिसाइल एक खास तरह की बैलिस्टिक मिसाइल है जिसकी रेंज है 200 किलोमीटर और इसे स्पेशली बनाया गया है चाइना को काउंटर करने के लिए थ्रू चाइनीज नेबर्स, यानी कि चीन के पड़ोसियों के जरिए। दरअसल भारत काफी लंबे समय से एक स्ट्रेटजी पर काम कर रहा है। स्ट्रेटजी है सेम वही जो अमेरिका ने अपनाई थी सोवियत यूनियन को तोड़ने में। क्या कि जितने भी दुश्मन के पड़ोसी हैं उन्हें अपनी तरफ पूरी तरीके से कर लो और अपने दोस्तों से दुश्मन को घेर लो। जी हाँ, भारत भी वही कर रहा है। भारत चाहता है कि चीन के वे पड़ोसी जो आज की तारीख में चीन से परेशान हैं उन्हें सैन्य तौर पर मजबूत करके चीन के खिलाफ एक बड़ा सरदर्द बना दिया जाए, जैसे कि वियतनाम, फिलीपींस और इंडोनेशिया जैसे देश। तो आप कहेंगे कि भारत तो फिलीपींस और वियतनाम को ब्रह्मोस बेच रहा है, तो फिर ये नई मिसाइल बनाने का क्या तुक? तो सबसे पहले ब्रह्मोस एक क्रूज मिसाइल है, जो pranash है ये एक बैलिस्टिक मिसाइल है। तो बैलिस्टिक मिसाइल काफ़ी ज़्यादा बेहतर मानी जाती है क्रूज मिसाइल के मुकाबले। दूसरी बात, भारत को हर बार ब्रह्मोस बेचने के लिए रशिया से परमिशन लेनी पड़ती है। जी हाँ, अप्रूवल लेनी पड़ती है, क्योंकि ब्रह्मोस में उनचास फीसदी हिस्सेदारी रशिया की है, इक्यावन फीसदी भारत की है, तो भारत को उससे अप्रूवल लेनी पड़ती है। दूसरी दिक्कत यह है। और तीसरी है कि हाल ही में देखा गया है कि रशिया काफ़ी हद तक प्रो चाइना होता जा रहा है। मान लीजिए कल को अब से डेढ़ से दो साल बाद जब रशिया पूरी तरीके से चाइना की तरफ शिफ्ट हो जाएगा और हमें वियतनाम कहता है कि जी हमें पचास मिसाइलें ब्रह्मोस की चाहिए, तो ऐसे में हो सकता है कि भविष्य में जो रशिया है अप्रूवल ना दे, तो भारत वहां पर फंस सकता है। तीसरा मेन मुद्दा ये भी है कि अगर भारत ब्रह्मोस बेचता है तो हमें जो प्रॉफिट है वो शेयर करना पड़ता है रशिया के साथ में, तो रेवेन्यू भी कम होता है। बैलिस्टिक मिसाइल अधिक ताकतवर है, अधिक बेहतर है। दूसरी बात, हमें किसी से अप्रूवल लेने की जरूरत नहीं है। तीसरी बात, जो प्रॉफिट है शत प्रतिशत भारत को जाएगा और चीन के खिलाफ एक शत प्रतिशत भारतीय मिसाइल खड़ी होगी जिसमें भारतीय टेक्नोलॉजी लगी है, तो चाइना के लिए भी बड़ा चैलेंज होगा, क्योंकि रशियन टेक्नोलॉजी से काफ़ी हद तक जो चाइनीज़ है वो फेमिलियर रहते हैं। ऐसे में pranash मिसाइल को भारत ने टोटली एक्सपोर्ट के लिए ही बनाया है ताकि जो चीन के पड़ोसी हैं उन्हें ये दी जा सके, पैसा भी आएगा, चीन को घेर भी लेंगे भारत, और साथ ही हम जो पैसा आएगा प्रॉफिट के रूप में उसे अपने दूसरे मिसाइल प्रोग्राम में लगाकर उन्हें भी तेजी से और बेहतर तरीके से डेवलप कर पाएंगे। जिस तरीके से अमेरिका भी यही मॉडल फॉलो करता है, वो अपने हथियार हैं उन्हें दूसरे देशों को बेचता है। मान लीजिए कि उसने चौथी पीढ़ी का लड़ाकू विमान बेचना शुरू किया, उससे जो पैसा आया वो अपने पांचवी पीढ़ी के, छठी पीढ़ी के लड़ाकू विमानों में लगाता है और मुफ्त में उसके जो अरबों डॉलर के मतलब ये हथियार होते हैं वो तैयार हो जाते हैं। तो भारत की इस तगड़ी प्लानिंग पर और इस बेहतरीन मिसाइल पर आपका क्या व्यू पॉइंट है, कमेंट करके मुझे जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you for watching video.